So hello everyone, how are you all, कैसे हैं आप सभी लोग? I hope आप सभी लोग अच्छे होंगे, आपकी पढ़ाई अच्छे से चल रही होगी गाइस। तो आज मैं आप लोगों के लिए जो लेकर के आया हूँ Flamingo, हमारी बुक का चैप्टर नंबर सेवन लेकर के आया हूँ। उसका फर्स्ट लेक्चर है, चैप्टर का नाम होने वाला है the Interview. तो the Interview जो चैप्टर है वो दो भागों में लिखा गया है, दो पार्ट्स में लिखा गया है और दो अलग-अलग जो राइटर्स हैं, ऑथर्स जो हैं या जो दो इंटरव्यू देने वाले लोग हैं, उनका क्या प्रोस्पेक्टिव है, उनका क्या नज़रिया है इंटरव्यू के बारे में, इसे हम समझने की कोशिश करेंगे। सबसे पहले इंटरव्यू को समझ लेते हैं कि इंटरव्यू होता क्या है, क्योंकि आप में से कई लोग ऐसे महत्वपूर्ण पदों पर जाने वाले हैं जिन्हें वहां तक पहुंचने के लिए इंटरव्यू को क्रैक करना होगा, इंटरव्यू को पार करना होगा। तो इंटरव्यू एक इस तरह की गतिविधि है या एक ऐसा प्रोसेस है जिससे कोई भी व्यक्ति आपको जानने की, आपको समझने की कोशिश करता है, आपके बारे में ज़्यादा से ज़्यादा जानकारी जुटाने की, इकट्ठा करने की कोशिश करता है, ताकि वह आपके विषय में कोई एक मंतव्य बना सके, कोई एक विचारधारा स्वीकार कर सके कि आप किस तरह के व्यक्ति हैं या आपका व्यक्तित्व किस तरह का है। देखिए, हर व्यक्ति अपने आप में अलग होता है, हर जगह हर व्यक्ति का अलग रोल होता है, लेकिन किसी व्यक्ति को आप अगर ज्वाइन करना चाहते हैं, मान लीजिए आप यूपीएससी का एग्ज़ाम दे रहे हैं और आप बनना चाहते हैं कलेक्टर, आप बनना चाहते हैं आईएएस फर्स्ट रैंकर, तो ऐसी परिस्थिति में इंटरव्यूअर, जो इंटरव्यूअर होगा, जो आपसे इंटरव्यू लेगा, जो आपका साक्षात्कार लेगा, वह व्यक्ति निश्चित तौर पर जानना चाहेगा कि आपका व्यक्तित्व कैसा है, आप किस तरह के व्यक्ति हैं, क्या आप उस पद के भार को या उस पद की जिम्मेदारियों को संभाल सकते हैं या नहीं संभाल सकते, आप में किस तरह के वो गुण हैं या किस तरह की वो चीज़ें हैं जिसकी वजह से वो आपका चयन करें कि आपको प्रॉपर आईएएस रैंक मिले। तो इसके लिए इंटरव्यू लिया जाता है, इस तरह का महत्व होता है इंटरव्यू का। साथ ही साथ यहाँ पर एक चीज़ हम लोग और भी देखते हैं, और जब हम गहराई से समझते हैं कि जब किसी प्रसिद्ध व्यक्ति का इंटरव्यू लिया जाता है तब हम उसके बारे में केवल उतना ही जानते हैं सामान्यतः जितना वो बताना चाहता है, लेकिन एक इंटरव्यू में उसके निजी जीवन का, उसका क्या पसंद है, क्या नापसंद है, क्या उसकी विचारधारा है मूल रूप से, उसके बारे में और ज़्यादा जानकारी लेने की हम कोशिश करते हैं। जैसे कि किसी फिल्म स्टार का अगर इंटरव्यू लिया जा रहा है तो इसका मतलब क्या है कि भाई वो जो पर्दे पर हमारे सामने वो जैसे भी हैं, जो भी हैं, वो एक स्क्रिप्ट के अनुसार हैं, वो एक चरित्र जो है उसे निभा रहे हैं, एक पात्र को वहां पर सजीव कर रहे हैं। लेकिन क्या वास्तविकता में अपने जीवन में वे वही पात्र होते हैं क्या? नहीं होते। वास्तविक रूप से वो अलग व्यक्ति होते हैं। और जो भी लोग ऐसे फिल्म स्टार्स के फैन होते हैं, पॉलिटिशियंस के फैन होते हैं, वो जानना चाहते हैं कि मूल रूप से इनकी विचारधारा कैसी है, ये किस तरह के व्यक्ति हैं, इन्हें क्या पसंद है, क्या पसंद नहीं है, क्योंकि हमारे प्रिय होते हैं वो, तो उनके बारे में हमारी जानने की जिज्ञासा हमेशा बनी रहती है। तो गाइज, इसमें बहुत सारी एलिमेंट्स हम देखेंगे। अब कुछ एक जो मुझे अफेक्ट करते हैं या मुझे अच्छे लगते हैं वो तो मैंने आप लोगों के साथ डिस्कस किए हैं, और डेफिनेटली चैप्टर के लास्ट में क्वेश्चन तो आने ही वाला है, लेकिन मैं सोच रहा हूँ इस बार जो क्वेश्चन पूछूं वो चैप्टर के लास्ट में ना पूछूं, चैप्टर के बीच में पूछूंगा, ठीक है, ताकि पता चले कि कौन-कौन जो है वो सीधा लास्ट में जाकर के और आंसर देता है और कौन-कौन जो है पूरे लेक्चर को देखता है उसके बाद क्वेश्चन का आंसर देता है। तो सावधान हो जाइए, इस बार आपका जो क्वेश्चन आने वाला है, एक्टिविटी जो आने वाली है वो मिड ऑफ द चैप्टर आने वाली है, ना कि end of the chapter. So let's start our journey, journey with the interview. Interview के साथ हमारी जर्नी को हम स्टार्ट करते हैं, देखते हैं कौन से जेम्स हमें यहाँ मिलने वाले हैं एज ऑलवेज। तो Chapter-7 है इंटरव्यू, uh, The Interview. Christopher Sylvester जो है उन्होंने इसे लिखा नहीं है, ध्यान रखना गाइस, उन्होंने इसे लिखा नहीं है। He is not the writer, he is not the author. इन्होंने अलग-अलग लोगों के जो इंटरव्यू दिए गए हैं उनका संकलन किया है, ये लेखक नहीं है। इन्होंने ऐसा नहीं है कि इन्होंने कोई इंटरव्यू लिया और उसे लिखा, नहीं, ऐसा नहीं हो रहा है। अलग-अलग समय पर अलग-अलग प्रसिद्ध लोगों के जो इंटरव्यू हुए हैं उनका इन्होंने संकलन किया है, उन्हें एकत्र करके एक जगह और फिर उस बुक को छापा है, जिस बुक का एक भाग हम लोग पढ़ने वाले हैं, दो भाग हम लोग पढ़ने वाले हैं वास्तविकता में। तो फर्स्ट पार्ट जो है हमें क्या मिलता है, since its invention a little over 130 years ago, जब इनकी किताब पब्लिश हुई थी उससे 130 साल पहले इंटरव्यू का, इट्स, इट्स का मतलब क्या है, इंटरव्यू का आविष्कार हो चुका था। The interview has become a common place of journalism, और इंटरव्यू जो है वो जर्नलिज्म में यानी पत्रकारिता में, न्यूज़पेपर हो चाहे टीवी इंटरव्यू हो, वो सारी की सारी चीज़ें जर्नलिज्म कहलाती है। कोई भी व्यक्ति अगर पत्रकार बनना चाहता है, न्यूज़ एंकर बनना चाहता है, रिपोर्टर बनना चाहता है, तो उसे कौन सा कोर्स करना होगा, उसे जर्नलिज्म का कोर्स करना होगा। तो इंटरव्यू जो है वो बहुत ही आम बात है या सामान्य सी बात है। Today almost everybody who is literate, आज के समय में लगभग हर व्यक्ति जो कि साक्षर है, जो कि शिक्षित है, पढ़ा लिखा है, will have read an interview. अब ये देखो यहां इस बात को समझो, will have read an interview यानी कि उसने अपने जीवन में कभी ना कभी कोई इंटरव्यू पढ़ा होगा। अब ये जिस समय की बात चल रही है ना, उस समय में टीवी नहीं होता था, उस समय में ऐसे संसाधन नहीं थे कि इंटरव्यू देखा जाए। तो उस समय क्या होता था कि एक पत्रकार जो है किसी भी फेमस पर्सनैलिटी के पास जाता था, उसके सामने बैठता था, एक टेप रिकॉर्डर रखता था, उससे सवाल पूछता था, सामने वाला जवाब देता था। ऐसे सवाल जवाब जो होते थे उन्हें वापस ला करके ये लोग लिख करके समाचार पत्र में या अलग-अलग पत्रिकाओं में, जर्नल्स के अंदर, मैगजीन्स के अंदर इन्हें पब्लिश किया जाता था और लोग इंटरव्यू पढ़ते थे। आज आप और हम तो, हमारा तो जमाना ऐसा है कि फेसबुक पे देख लिया, हैं, या फिर यूट्यूब पर देख लिया इंटरव्यू क्या चल रहा है क्या नहीं चल रहा, टीवी पर देख लिया। टीवी पर आजकल शाम के टाइम तो इंटरव्यू होते ही रहते हैं, अब इंटरव्यू की जगह बदल करके डिस्कशन ने ले ली। हाँ, आपकी अदालत देखेंगे तो उसमें रजत शर्मा जी हैं, उनको सालों साल ही हो गए इंटरव्यू लेते हुए लोगों के, है ना। तो वो संसाधन अब मौजूद हैं, उस समय मौजूद नहीं थे। At some point in their lives, किसी ना किसी बिंदु पर उनके जीवन में। While form from the other point of view, जबकि अगर हम इसी समय में अगर दूसरे पॉइंट ऑफ व्यू से देखें या दूसरा इसके बारे में हम लोग अगर नजरिया देखें, क्या देखें, दूसरे किसी नजरिए की अगर हम लोग बात करते हैं, सेवरल थाउजेंड सेलिब्रिटीज, यानी कि कई हजार सेलिब्रिटी, प्रसिद्ध लोग, प्रसिद्ध व्यक्ति जो हैं, have been interviewed, यानी कि उनका साक्षात्कार लिया गया है ओवर द ईयर्स, इतने सालों में। सम ऑफ देम रिपीटेडली, और उनमें से कुछ ऐसे हैं जिनका इंटरव्यू बार-बार लिया गया है। So it is hardly surprising, तो ये ना के बराबर या मुश्किल से ही आश्चर्यचकित करने वाली बात है that opinions of the interview, के विचार जो भी बताए जाते हैं इंटरव्यू के अंदर, ऑफ इट्स फंक्शन, कि एक इंटरव्यू कैसे काम करता है, मेथड्स, इसमें कौन-कौन सी विधियां लगती है, मेरिट्स, एक इंटरव्यू के क्या गुण होते हैं, वेरी कंसिडरेबली, वो बहुत ही पर्याप्त मात्रा में बदलती रहती है। अब यह तीन चीजें हैं, फंक्शन, मेथड्स एंड मेरिट्स, ये तीन चीजें जो है लगातार या बार-बार बदलती रहती हैं इंटरव्यू के अंदर। कारण क्या है? आप किसी वैज्ञानिक का इंटरव्यू लेने जाएंगे तो विज्ञान से संबंधित बात करेंगे, आप किसी एक्टर या एक्ट्रेस का इंटरव्यू लेने जाएंगे तो उससे संबंधित बात करेंगे, आप अगर किसी हिस्टोरियन का, किसी इतिहासकार का अगर आप इंटरव्यू लेने जाएंगे तो आप इतिहास के बारे में बात करेंगे। ऐसा तो नहीं होगा ना कि आप एक्टर से बात कर रहे हैं इतिहास के बारे में, टीचर से बात कर रहे हैं पिक्चरों के बारे में, तो ये तो पॉसिबल नहीं है। लेकिन एक टीचर अगर एक टीचर है तो इसका मतलब थोड़ी वो मूवीज नहीं देखता होगा। उससे इंटरव्यू ने चलो बहुत आपके शिक्षण से संबंधित, आपके सब्जेक्ट से संबंधित बहुत बात हो गई और ये बहुत गंभीर हो रहा है, बहुत सीरियस हो रहा है इंटरव्यू, चलो थोड़ी इधर उधर की हल्की फुल्की बात करते हैं। आपकी फेवरेट पिक्चर कौन सी है, आपका पसंदीदा गाना कौन सा है, आपको खाने में कौन सी मिठाई सबसे ज़्यादा पसंद है। तो सामान्यतः जब किसी एक ही विषय पर बहुत ज़्यादा बात होती है तो इंटरव्यू बोरिंग होने लगता है, ऐसा लगता है कि अब ये इंटरव्यू नहीं रहा, अब ये लेक्चर बन गया है। तो इंटरव्यू को थोड़ा सा माहौल देने के लिए, इजी करने के लिए इस तरह के सवाल भी पूछे जाते हैं। तो जैसे जैसे व्यक्ति बदलता है वैसे वैसे ही इंटरव्यू लेने के जो फंक्शंस हैं, जो कार्य हैं, जो विधियां हैं, जो मेथड्स या मेरिट्स हैं, गुण हैं, वो भी बदलते रहते हैं। वेरी कंसिडरेबली, बहुत सोच समझ के पर्याप्त मात्रा में उनमें परिवर्तन या बदलाव किया जाता है। सम माइट मेक क्विट, एक्स्ट्रावेगेंट, कुछ लोग जो है बहुत तेजी से अतिशयोक्तिपूर्ण यानी कि बढ़ा चढ़ा करके क्लेम करना शुरू कर देते हैं। क्लेम करते हैं फॉर it as being, जैसा कि ये है, in its highest form a source of truth. और कुछ लोग जो है इसको तुरंत प्रभाव से ले जाकर के अतिशयोक्ति में बता देते हैं कि एक इंटरव्यू का मतलब है सर्वोत्तम स्थिति का सत्य, अ सोर्स ऑफ ट्रुथ, यानी कि इंटरव्यू केवल और केवल सत्य जानने का एक माध्यम है। ऐसा कुछ जगह पर होता है, कुछ जगह पर नहीं भी होता। ये सार्वभौमिक नहीं है, ये यूनिवर्सल फैक्ट नहीं है एक तरह का कि भैया एक आदमी जो इंटरव्यू दे रहा है और एक आदमी जो इंटरव्यू ले रहा है, इंटरव्यू लेने वाला कह देगा भैया इसने मुझे जो कुछ बताया ना सब सच बताया। क्यों? <laughs> क्यों भाई, आप कहाँ के न्यायमूर्ति हैं कि आपको सच बताएगा? वो हो सकता है आपसे भी झूठ बोल गया हो, हो सकता है वो अपना जो पक्ष जनता को बताना चाहता है कि भाई मैं इस तरह का इंसान हूँ, चाहे वो ऐसा इंसान है कि नहीं है, वो तो अपने आप को जैसा दर्शाना चाहेगा वही उत्तर आपको देगा और उसी को आप छापोगे, उसी से जनता सोचेगी अच्छा इतना अच्छा आदमी है, ये तो बहुत बढ़िया आदमी है भाई, हैं भले पाँच सात हत्याएं करके बैठा हो कि साहब मैंने मारा नहीं, मेरे को मारना पड़ा। <laughs> बोले इंटरव्यू में वो कह रहा था, वो बेचारा सच में सच्चा आदमी है, अपराधी है लेकिन सच्चा आदमी है। तो ऐसा कुछ नहीं है कि इंटरव्यू के अंदर उसकी हाईएस्ट फॉर्म वो होती है इंटरव्यू की साधारणतः कि जिस व्यक्ति से जो सवाल पूछा जा रहा है उसका वह पूर्ण रूप से सत्य जवाब दे। लेकिन जॉब इंटरव्यूज में या इस तरह की हाई पोस्ट इंटरव्यूज जो होती हैं उनमें मेरा पर्सनली ये मानना है कि सच बोलना ठीक रहता है। अगर आप सच बोलते हैं, आपकी जैसी पर्सनैलिटी है, जैसा व्यक्तित्व है, अगर या तो आप अपने व्यक्तित्व में परिवर्तन करते हैं थोड़ा सा कि भाई मैं उस जॉब के अनुसार अपने व्यक्तित्व को ढालूं, तब तो ठीक है मामला, नहीं तो फिर सच बोलना ठीक रहता है। इससे आप भी सुरक्षित रहते हैं, आपका समाज और आपका राष्ट्र भी सुरक्षित रहता है। ठीक है। And in its practice and art, और इसको प्रैक्टिस करना या प्रैक्टिस में जब इस कार्य को व्यवहार में लाया जाता है तो ये एक आर्ट है भैया, एक कला है। सच में इंटरव्यू, ये बात तो मैं भी मानता हूं कि भाई इंटरव्यू लेना एक आर्ट है, एक कला है। ठीक है, चलिए मैं एक सवाल पूछ रहा हूं, फटाफट से कमेंट बॉक्स में आप मुझे कमेंट करके मेरे क्वेश्चन का आंसर दीजिए। मैं एक सेकंड के लिए रुक जाता हूं, लाइव चैट से बाहर आ जाओ, कमेंट बॉक्स में आ जाओ, अपना कीपैड खोल खोल लो और यस और नो लिखने के लिए तैयार रहना। हो गया? रेडी? चलो, क्या आपने मिट्टी खाना बंद कर दिया है? सवाल फिर से सुन लो, क्या आपने मिट्टी खाना बंद कर दिया है?
फटाफट लिखो आंसर, हंसने की जरूरत नहीं फालतू, फटाफट आंसर लिखो, यस और नो में आंसर दो। ये एक इंटरव्यूअर की कला होती है कि अब आप मिट्टी खाते हो या नहीं खाते हो, ये तो प्रश्न ही उड़ा दिया मैंने, या आप बचपन में मिट्टी खाते थे या नहीं खाते थे, ये प्रश्न उड़ा दिया मैंने। अब तो मैंने सवाल ही ऐसा पूछा है कि भैया आप बचपन में मिट्टी खाते थे, ये तो तय हो गया, अब आपने अभी बंद कर दिया या अभी भी खाते हो, अब तो सवाल इस पे आएगा। आप कहते हो यस तो इसका मतलब आप अभी भी मिट्टी खाते हो, बारहवीं क्लास में पहुंच गया भाई, अभी तक भी कहाँ मिट्टियाँ खा रहा है। और अगर आप कहते हो नो तो इसका मतलब अच्छा, मतलब अब तक मिट्टी खाते थे अब नहीं खाते। तो दोनों ही स्थिति में आप अपराधी तो हो ही गए, मिट्टी खाने वाले व्यक्ति तो हो ही गए। तो इस तरीके से कहा जाता है कि इंटरव्यू लेना एक आर्ट है, अपने आप में एक कला है कि आप सवाल को कैसे घुमा के पूछते हो कि सामने वाला व्यक्ति जवाब देने से पहले ही दोषी सिद्ध हो जाता है। उसे लगता है कि यार अब इसका क्या जवाब दूं, हाँ बोलूँगा तो भी ठीक तो भी बेकार है, ना बोलूँगा तो भी बेकार है। हाँ, किसी इंटरव्यूअर ने आकर के बारहवीं क्लास से के बच्चे से पूछ लिया, बेटा शैतानी बंद करना बंद कर दिया क्या? तो अब वो बच्चा बेचारा बिल्कुल सीधा साधा बच्चा है, भोला भाला बच्चा है, तो बोले बोले इसने शैतान तो पहले ही बना दिया, अब तो ये बताना है कि बंद कराए कि अभी भी कर रहा हूँ। तो अगर ना भी बोलूँगा तो तो शैतान साबित हो ही गया ना, तो वो चक्कर है। अदर्स, दूसरे, usually celebrities who see themselves as it victim victims. और दूसरी तरफ अगर हम देखते हैं तो सामान्यतः जितने भी सेलिब्रिटी प्रसिद्ध लोग होते हैं वो अपने आप को इसके विक्टिम या शिकार के तौर पे देखते हैं कि भैया कोई इंटरव्यू लेने आ रहा है तो वो कुछ ना कुछ ऐसा अपने से उगलवाने की कोशिश करेगा जिससे विवाद हो जाए और वो इंटरव्यू फेमस हो जाए और उस इंटरव्यू लेने वाले का नाम बहुत अच्छा हो कि देखो क्या पकड़ा है, क्या शानदार सवाल पूछा, फंस गया ना आखिरकार, पता चल गया ना इसकी वास्तविकता क्या है। अरे क्या वास्तविकता है यार, है मिट्टी खाना बंद कर दिया कि नहीं किया, तो वो तो मिट्टी खाने वाला तो पहले ही साबित कर दिया उसको। तो ये चीज़ होती है। माइट डिस्पाइस, वो शायद घृणा करते हैं the interview as an unwarranted intrusion, तो उसे वो एक औचित्यहीन, बिना मतलब का या अनावश्यक दखलंदाजी मानते हैं। उन लोगों को ऐसा लगता है कि ना चाहते हुए भी इंटरव्यू लेने वाला व्यक्ति उनके निजी जीवन में दखलंदाजी कर रहा है, परेशानियां खड़ी कर रहा है इनटू their lives, उनके जीवन में, और feel that it somehow diminishes, और उनको ऐसा लगता है कि जैसे तैसे भी हो किसी भी तरीके से इस चीज़ को कम करना चाहिए। डिमिनिशेस देम यानी कि ये व्यक्ति जो इंटरव्यू लेते हैं उनको थोड़ा सा कम करना चाहिए, थोड़े से कम इस तरह के सवाल पूछने चाहिए या कम इस बात की लिबर्टी उठानी चाहिए कि भाई आप किसी व्यक्ति के निजी जीवन में जाकर के इतनी गलत बात करना शुरू कर दें कि सामने वाला व्यक्ति आपसे पीड़ित या प्रताड़ित महसूस करे। इसके लिए एक शब्द आता है अंग्रेजी में पेपराजी। पेपराजी उस जर्नलिज्म के उस समुदाय को कहा जाता है जो किसी की भी निजता, निजी भावनाएँ या निजी स्थान, निजी जीवन उसको महत्व नहीं देते। उनको लगता है उनके लिए उनकी न्यूज़ बनाना सबसे बड़ा काम है, चाहे वो किसी भी हद तक चले जाएँ न्यूज़ बनाने के लिए, वो पेपराजी कहलाते हैं। Just as in some primitive culture, जैसा कि अति प्राचीन सभ्यताओं में देखा जाता है, it is believed, ये माना जाता है that if one takes a photographic portrait of somebody then one is stealing that person's soul. जैसा कि पुरानी प्राचीन भावनाओं में माना जाता था, सभ्यताओं में, कि अगर कोई व्यक्ति किसी की फोटो खींच लेता है, चित्र या फोटो खींच लेता है किसी भी व्यक्ति का, तो वो व्यक्ति उसकी आत्मा को चुरा लेता है, जैसे वो उसकी आत्मा को चुरा रहा हो। ये उस समय की अंधविश्वास की जो विचारधारा है, सोच है, उसकी तरफ दर्शाता है कि ऐसा लगता है कि लोग अगर आपके निजी जीवन के बारे में जान भी जाएंगे तो उसको लगता है कि जैसे मेरी आत्मा चुरा ली हो। और कई लोग इसे सही मानते हैं, कई लोग इसे गलत मानते हैं। मुझे लगता है कि इसमें एक सीमा होनी चाहिए। आप किसी व्यक्ति के निजी जीवन के बारे में जानिए, लेकिन उतना जानिए जितना वो सार्वजनिक करना चाह रहा है, तब उसे ऐसा नहीं लगेगा कि मेरी आत्मा चुरा ली। लेकिन अगर कोई व्यक्ति मना कर रहा है, जैसे कई बार एक्टर एक्ट्रेसेस को देखा जाता है, उनके छोटे-छोटे बच्चे होते हैं, 3 साल, 4 साल, 5 साल के, और जो फोटो खींचने वाले फोटोग्राफर्स या इंटरव्यू लेने वाले इंटरव्यूअर्स होते हैं, वो भाग करके इस तरीके से उनके पास जाते हैं, उनके सामने जाते हैं, बच्चे डर जाते हैं, उनके मन में दहशत बैठ जाती है, डर बैठ जाता है कि हम कभी बाहर निकलना ही नहीं चाहते। इतना भी नहीं होना चाहिए। थोड़ा ठीक है, आप उनका जानना चाहते हैं, उनका नाम जानना चाहते हैं, उनकी हॉबीज़ जानना चाहते हैं, आप जानिए, वहाँ तक ठीक है। लेकिन आप ज़बरदस्ती जब उनके पेरेंट्स मना कर रहे हैं कि आप फ़ोटो मत लीजिए, तब भी आप फ़ोटो ले रहे हैं, उनको ऐसे एक दूसरे को धक्का देके उनको माइक से मार रहे हैं, ये कौन सा इंटरव्यू है यार, मार मार के इंटरव्यू लोगे क्या? तो वो नहीं होना चाहिए, वो चीज़ थोड़ी सी गलत होती है। V S Naipaul feels that some people are wounded by interviews and lose a part of themselves. N S Naipaul जो हैं वो ये मानते हैं कि कुछ लोग जो हैं उन्हें चोट पहुंचती है इंटरव्यूज से, इंटरव्यू लेने से, and lose a part of themselves, और इससे वो अपने स्वयं के जीवन का कुछ हिस्सा खो देते हैं। ऐसी कुछ बातें जो मैं किसी को नहीं बताना चाहता, वो मेरे जीवन का महत्वपूर्ण हिस्सा है। अब अगर कोई व्यक्ति ज़बरदस्ती करके मेरे से उगलवाता है, ज़बरदस्ती इंटरव्यू के नाम पे आइए आपको सनसनी ताज़ा खबर सुनाते हैं और करके और टीवी पर वायरल कर देता है, तो मुझे लगेगा ना कि यार मेरे जीवन का एक महत्वपूर्ण हिस्सा जिसे मैं अपने मन से लगाए रखना चाहता था वो सार्वजनिक हो गया, तो उसमें खोने की भावना आती है। लुइस कैरल जो है, the creator of Alice in Wonderland, जो एलाइस वंडरलैंड में है, was said to have had a just horror of the interviewer. तो उनको जो एलिस बने हैं वंडरलैंड के अंदर, वेरिस वंडरलैंड में है, तो The creator of Alice in Wonderland, जो क्रिएटर हैं एलिस के वंडरलैंड के अंदर, उन्होंने एक बार कहा था to have had a just a horror, कि उन्हें बिल्कुल बस भय लगता है, डर लगता है एक इंटरव्यूअर के नाम से। अगर कोई आदमी उनके सामने आके ये भी कह दे ना कि मुझे आपका इंटरव्यू लेना है, तो डरना शुरू कर देते हैं। And he never consented to be interviewed, और उन्होंने कभी भी अपनी अनुमति या स्वीकृति नहीं दी कि उनका इंटरव्यू लिया जाए। It was his horror, ये उनका डर है, ऑफ बीइंग लाइनलाइज्ड, कि उन्हें बहुत महत्व दिया जाएगा या भव्य स्वागत करना पड़ेगा, which made him thus repel, जिसकी वजह से उनके मन में एक ऐसी भावना पैदा हो जाती है कि वो पीछे हट जाते हैं या वो उस चीज़ को भगा देना चाहते हैं कि भाई या तो तू हट जाए या फिर मैं हट रहा हूँ। मतलब ऐसे व्यक्ति से मिलना ही नहीं चाहते जो इंटरव्यू लेने के उद्देश्य से उनके सामने आता है। Would be acquaintance repel would be acquaintances, तो चाहे परिचित या भावी होने वाले परिचितों का ही साथ क्यों ना हो या उनका समूह क्यों ना हो, वो उनसे दूर रहना चाहते हैं, उनसे बात नहीं करना चाहते। इंटरव्यूअर्स, और ये लोग जो इंटरव्यू लेते हैं, एंड the persistent petitioners, और जो कि लगातार, परसिस्टेंस मतलब लगातार अड़ियल तरीके से प्रार्थना करते रहते हैं, पिटिशंस देते रहते हैं कि भाई निवेदन करते रहते हैं, प्रार्थना करते रहते हैं, मांग करते रहते हैं इंटरव्यू की, फॉर his autograph, उनके हस्ताक्षर के लिए। And he would afterwards relate the stories of his success in silencing all such people with much satisfaction and amusement. और पहले उनके पीछे पड़े रहते, ऑटोग्राफ दे दो, ऑटोग्राफ दे दो, और ही वुड आफ्टरवर्ड्स बाद में कहना या सुनाना शुरू कर देते हैं वो कहानियां जो उनके सक्सेस के बारे में है, in silencing all such people, जिससे इस तरह के सभी लोगों को शांत किया जा सके। तो उसके लिए वो अपनी सफलता की कहानियां उन्हें बताते हैं विथ मच सेटिस्फैक्शन, अधिक संतुष्टि के साथ, अधिक संतोष के साथ, एंड अम्यूजमेंट, और मनोरंजन या हंसी मजाक के तरीके से। तो इसलिए क्या होता है कि जो इस तरह के लोग होते हैं उनसे वो अपनी दूरी बनाए रखते हैं। रुडयार्ड किपलिंग जो है एक्सप्रेस्ड, वो व्यक्त करते हैं an even more condemnatory attitude, यानी कि घृणास्पद या बहुत ही निंदनीय, ऐसा जो बिल्कुल अच्छा एटीट्यूड नहीं है, दृष्टिकोण नहीं है, टुवर्ड्स the interviewer, interview लेने वालों के संदर्भ में। His wife, उनकी पत्नी कैरोलाइन, कैरोलाइन जो है राइट्स इन हर डायरी, अपनी डायरी में लिखती है फॉर 14 अक्टूबर 1892, 14 अक्टूबर अठारह सौ बानवे के दिन, that their day was wrecked by two reporters from Boston, कि उनके दिन को नष्ट कर दिया गया या पूरी तरीके से खराब कर दिया गया उन दो रिपोर्टर्स के द्वारा जो बॉस्टन से आए थे। She reports her husband, और इसकी जानकारी वो अपने पति को देती है, as saying to the reporters, जैसा कि उसने रिपोर्टर्स से कहा, why do I refuse To be interviewed, कि जैसा कि रिपोर्टर ने उससे कहा था, क्या कहा था कि आप क्यों मना कर रही हैं, क्यों अस्वीकार कर रही हैं इंटरव्यू देने से। आप अगर फेमस पर्सनैलिटी हैं या फेमस पर्सनैलिटी की वाइफ हैं तो आपका इंटरव्यू होना चाहिए, हम आपका इंटरव्यू लेंगे, आप मना क्यों कर रहे हो, आप आओ, बाहर आओ, हमारे साथ बैठो, हमें इंटरव्यू दो। Because it is immoral. तो इसने जवाब दिया क्योंकि ये अनैतिक है, मैं इंटरव्यू नहीं देना चाहती और आप ज़बरदस्ती मेरा इंटरव्यू लेना चाहते हैं तो डेफिनेटली ये अनैतिक है, इमोरल एस्पेक्ट है। इसलिए कभी भी किसी भी व्यक्ति से कोई सवाल पूछो तो आप सवाल पूछ सकते हो, लेकिन सामने वाले पर जवाब देने की बाध्यता नहीं है। और आपके सवाल पूछे जाने से अगर सामने वाला व्यक्ति परेशान हो रहा है, उसे दिक्कत हो रही है, अगर वो आपका सवाल का जवाब नहीं देना चाहता, असहज महसूस कर रहा है, तो आपको उससे सवाल पूछना भी बंद कर देना चाहिए, क्योंकि उसकी लाइफ में जाकर के आप इतना इंटरप्शन पैदा नहीं कर सकते, ये सही नहीं है। It is a crime, ये एक गुनाह है, just as much as a crime as an offence, बिल्कुल उतना ही क्राइम या उतना ही अपराध जैसे कि किसी का अपमान करना है against my person. Against my person यानी मेरा स्वयं का जो व्यक्तित्व है, मेरे स्वयं का जो निर्णय है, उसके अगेंस्ट जाकर के आप मेरा अपमान कर रहे हैं। एज एन असॉल्ट, चाहे जैसे कि कोई आक्रमण कर दे। And just as much as merits punishment, और ये सारी की सारी जो चीज़ें हैं, किसी व्यक्ति को ज़बरदस्ती परेशान करना इंटरव्यू के लिए, इसमें बिल्कुल उसी तरह के पनिशमेंट होने चाहिए जैसे कि सामान्य आक्रमण या अपमान करने के आरोप में या अपराध में होते हैं। It is cowardly and vile, ये पूरा कायरतापूर्ण कार्य है और अप्रिय कार्य है। No respectable man would ask it, कोई भी आदरणीय व्यक्ति जो है इस चीज के लिए कभी नहीं पूछेगा, ऐसा करने के लिए कभी नहीं कहेगा। मच लेस गिव it, ज्यादा या कम दो। Yet Kipling had himself perpetrated such an assault on Mark Twain only a few years before. और अब यहां पर एक बात आती है, किसकी पत्नी के साथ क्या दुर्व्यवहार हुआ। तो ये देखिए, ये किपलिंग जो है इनकी पत्नी के साथ ये पूरा का पूरा वाकया हुआ और उनकी पत्नी ही अपने मुंह से बता रही है कि ये किस तरह की घटना है और मिस्टर किपलिंग जो है वो किस तरीके से इसकी निंदा करते हैं या किस तरह से मानते हैं कि ऐसा किसी के साथ नहीं होना चाहिए। हैड हिमसेल्फ परपेट्रेटेड, यानी कि उन्होंने खुद ने इस तरह का कार्य जो है जबरदस्ती किसी से इंटरव्यू लेने का कार्य उन्होंने खुद ने किया है। सच एज असॉल्ट, बिल्कुल एक असॉल्ट या अपमानजनक तरीके से, यानी किसी पर आक्रमण करने वाले तरीके से। और आक्रमण उन्होंने किस पे किया था? मार्क ट्वाइन पे किया था। तो मार्क ट्वेन जो है only a few years ago या फ्यू इयर्स बिफोर, यानी कुछ ही साल पहले। H G Wells in an interview in 1894 referred to, और एच जी वेल्स जो हैं वो भी एक इंटरव्यू के अंदर 1894 के अंदर रेफर टू उसकी ओर संकेत करते हुए कहते हैं the interviewing ordeal, यानी कि इंटरव्यू देना एक कठिन परीक्षा के समान है, but was a fairly frequent, लेकिन ये बहुत फ्रीक्वेंटली यानी बहुत लगातार अक्सर प्राय होता रहता था। इंटरव्यूई, इंटरव्यूई का मतलब क्या होता है? देखो इंटरव्यू का मतलब साक्षात्कार, इंटरव्यूअर का मतलब साक्षात्कार लेने वाला, सामान्य तौर पर आप उसे पत्रकार कह सकते हैं, और इंटरव्यूई जो पत्रकार को अपना साक्षात्कार दे रहा है या फेमस पर्सनैलिटी या सेलिब्रिटी जो है उसे आप इंटरव्यूई कह सकते हैं। And 40 years later found himself interviewing Joseph Stalin. तो पहले वो अक्सर ऐसी कठिन परीक्षा देता था कि भाई लोगों के इंटरव्यू लेता रहता था, लेता रहता था, लेता रहता था, लेकिन 40 साल के बाद में उसने स्वयं को इसी स्थिति में पाया, हिमसेल्फ इंटरव्यूइंग जोसेफ स्टालिन, कि जोसेफ स्टालिन जो है उसका इंटरव्यू हो रहा है। सोल बिलो, सोल बिलो जो है, सॉल बेलो जो है, who has consented, जिन्होंने सहमति दी थी टू बी इंटरव्यूड, कि उनका इंटरव्यू लिया जा सकता है ऑन सेवरल ओकेजन्स, कई अवसरों पर। नेवरदलेस फिर भी once described interviews are being like thumb prints, कि इंटरव्यूज जो हैं वो बिल्कुल अंगूठे के निशान के समान हैं, ऑन his wind pipe, जैसे उनकी श्वास लेने की नली पर लगे होते हैं। यट डिस्पाइट, इसके बावजूद भी the drawbacks of the interview, के जो बुराइयां, दोष या अवगुण हैं इंटरव्यू के अंदर, उसके बारे में बात करते हुए क्या कहते हैं, it is a supremely serviceable medium, कि ये सर्वोच्च तरीके का सर्विसेबल यानी कि उपयोगी या लोगों की सेवा करने का माध्यम है ऑफ कम्युनिकेशन, संवाद के रूप में। These days, इन दिनों में, more than at any other time, यानी इन दिनों में पहले के समय से बहुत ज़्यादा, यानी कि पहले के ज़माने में इतना नहीं रहा था, लेकिन इन दिनों में बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि संवाद का माध्यम, लोगों से बातचीत करने का माध्यम बन जाता है इंटरव्यू। अब अपने समय में अब ऐसा नहीं है। अब तो क्या है, किसी सेलिब्रिटी को अपने फैंस से बात करनी है, वो दो मिनट में फेसबुक पे आ जाता है, अपना वीडियो बना के डाल, डाल देता है, अपनी फ़ोटो शेयर कर देता है, अपनी जो मन की बात कहनी होती है कह देता है, और उनके फैंस की पीछे झड़ी लग जाती है कि भैया करो कमेंट ही कमेंट, कमेंट ही कमेंट। हम तो कहते रह जाते हैं भाई कुछ कमेंट कम से कम पढ़ाई लिखाई से संबंधित भी कर लो, लेकिन फैंस तो फैंस है भैया, जिनके होंगे उनके करेंगे कमेंट, ठीक है। तो any other time are most vivid, Impressions of our contemporaries are through interviewers, कि हमारा सबसे विविड यानी स्पष्ट इंप्रेशन जो होता है, विचार जो होता है हमारी कंटेम्प्रेरीज का, कंटेम्प्रेरीज मतलब जिस समय इंटरव्यू लिया जा रहा है उस समय के संदर्भ में, आर दो इंटरव्यूअर्स, आर थ्रू इंटरव्यूअर्स यानी कि ये इंटरव्यूअर्स के माध्यम से ही होता है। डेनिस ब्रायन, डेनिस ब्रायन जो है हैज रिटन, उन्होंने लिखा है almost everything of movement reaches us through one man asking questions of another. तो लगभग सब चीज़ें किसी भी क्षण या महत्वपूर्ण मूवमेंट के बारे में हम तक पहुंचती है कि एक व्यक्ति जो है वो सवाल पूछ रहा है जो दूसरे लोगों के मन में है। यानी कि सामान्यतः अब हमारा जो इंटरव्यूअर का या इंटरव्यू का जो प्रोस्पेक्टिव है वो धीरे-धीरे पॉजिटिव नोट पे आ रहा है। पॉजिटिव नोट पे कैसे आ रहा है कि भाई स्टार्टिंग में तो इंटरव्यू और इंटरव्यूअर की सबकी बहुत बुराइयां कर ली अपन ने, अब थोड़ा सा इसका सकारात्मक पक्ष भी देखते हैं। आपके और मेरे मन में बहुत सारे सवाल हैं हमारे प्रधानमंत्री जी से पूछने के लिए। हाँ, हमारे राष्ट्रपति, राष्ट्रपति जी तो नहीं देते इंटरव्यू सामान्यतः, वो टिप्पणी करते हैं लेकिन वो इंटरव्यू साक्षात्कार वगैरह कम ही देते हैं। तो चाहे हमारे जो मुख्यमंत्री हैं उनसे हैं, या हमारे कोई केंद्रीय मंत्री हैं, या हमारे कोई राज्य मंत्री हैं, तो उनसे हमारे मन में बहुत सारे सवाल हैं। लेकिन आपके और मेरे जैसे आम आदमी का जो सवाल है वो कैसे कोई व्यक्ति जाकर के दिल्ली या कैसे राजधानी जाकर के उस सवाल को पूछेगा? तो इंटरव्यू लेने वाला वो व्यक्ति होता है जो आपके और मेरे जैसे आम लोगों के मन के जो सवाल हैं उन्हें ऐसी पर्सन, फेमस सेलिब्रिटीज से पूछता है और पूछ करके हमें वापस बताता है कि भाई, बताता तो क्या है, वो तो टीवी पर या अखबार पर आ जाता है कि भाई ये इन्होंने इस बात का जवाब दिया। तो हमारे जैसे या अदर्स जो लोग हैं उनके सवालों को एक व्यक्ति जाकर के पूछता है। बिकॉज ऑफ दिस, इसकी वजह से the interviewer holds a position of unprecedented power and influence. और इसकी वजह से इंटरव्यूअर जो है, जो साक्षात्कार लेने वाला व्यक्ति है, वो एक ऐसी पोजीशन को होल्ड करता है या वो एक ऐसी पावर वाली स्थिति में आ जाता है जहां पर अनप्रेसिडेंटेड यानी कि अभूतपूर्व जैसी ताकत और जैसा प्रभाव, अनप्रेसिडेंटेड पावर एंड इन्फ्लुएंस है ना, तो अनप्रेसिडेंटेड पावर एंड इन्फ्लुएंस का मतलब है अभूतपूर्व, उसे ऐसी शक्ति और ऐसा प्रभाव मिल जाता है जैसा भूतकाल में कभी भी उसे नहीं मिला था, क्योंकि हम ही लोग उनको वो पावर या आप कह सकते हैं वो प्रभाव या उस पावर और इन्फ्लुएंस की पोजीशन देते हैं। अब लोग बाग न्यूज़ में आते हैं, न्यूज़ करते हैं, तो न्यूज़ हम लोग आते, हम देखते हैं कि भाई वो आए, उन्होंने न्यूज़ पढ़ी, हम लोग उन न्यूज़ को सुनते हैं, इसलिए न्यूज़ेस बनती हैं। हम सुनना बंद कर देंगे तो वो भी बनाना बंद कर देंगे, एक सिंपल सी बात है। आई मेरी बात समझ में? चलिए, तो गाइस चैप्टर के बीच में क्वेश्चन पूछना था, एक दो तो पूछ लिए। पहला क्वेश्चन जिसका आंसर किसी ने नहीं दिया, फटाफट से कमेंट बॉक्स में जाओ, आंसर लिखो। अभी का भी आंसर चाहिए। देखो इस बारे में कोई मस्ती मजाक नहीं चलेगा, आंसर अभी चाहिए। मिट्टी खाना बंद करा कि नहीं करा, फटाफट से आंसर बताओ। यस और नो में आंसर दो, मिट्टी खाना बंद करा कि नहीं करा, फर्स्ट थिंग। सेकंड थिंग, आपको क्या लगता है कि हमारी जो अभी एज चल रही है, एज मतलब ये जो युग चल रहा है, आधुनिक युग जो चल रहा है, इसमें क्या सच में इंटरव्यूअर की ज़रूरत है? क्या सच में साक्षात्कार की ज़रूरत है? क्या सच में इंटरव्यू की आवश्यकता होती है? और क्या इंटरव्यू से हमें जो जानकारी प्राप्त होती है वह सही जानकारियां प्राप्त होती है या सामान्यतः अब गलत जानकारियां ज़्यादा प्रसारित की जाती हैं या गलत तरह की चीज़ों का साक्षात्कार के रूप में प्रयोग ज़्यादा हो रहा है? कई लोग इस चीज़ के लिए कई बार ब्लेम कर चुके हैं, मीडिया को भी, मीडिया पर्सन्स को भी, मीडिया हाउसेस को भी, पॉलिटिशियंस को भी या एक्टर एक्ट्रेसेस को भी, मतलब दोनों को, जो इंटरव्यू दे रहा है और जो इंटरव्यू ले रहा है। और इंटरव्यू तो अब लोगों का धीरे धीरे मुझे लगता है विश्वास उठ ही रहा है उस चीज़ से कि कई बार लोग जो है ध्यान भटकाने के लिए, किसी एक बिंदु से ध्यान हटाने के लिए ही इंटरव्यू करवाते हैं कि भाई अगर कुछ गड़बड़ हो गई है मेरी लाइफ में मेरी तरफ से कहीं, तो उस पर से लोगों का ध्यान हट जाए तो मेरा इंटरव्यू ले लो ताकि मेरी छवि को साफ किया जा सके या मेरी छवि को सुधारा जा सके। तो इंटरव्यू का क्या लगता है वर्तमान में, आधुनिक युग में क्या सच में इसकी कोई उपयोगिता बाकी रही है या इस पर जो भी लोगों का विश्वास था वो पूर्ण रूप से समाप्त हो चुका है, लोग अब इंटरव्यू इस पर ज़्यादा विश्वास नहीं करते? पॉलिटिकल क्वेश्चन है, थोड़ा सा राजनीतिक क्वेश्चन है, लेकिन क्योंकि आप भी इस समाज का एक महत्वपूर्ण हिस्सा हैं, साल दो साल में आप लोग भी वोट देने जाएंगे, आप लोग भी मूवीज़ देखने जाएंगे, लोगों के बारे में आपकी भी राय बनेगी, सकारात्मक, नकारात्मक, समर्थन, विरोध, ये सब आपके जीवन में भी आएगा जैसे हर एक सामान्य युवा के जीवन में आता है। तो आप मुझे बताइए कि साक्षात्कार या इंटरव्यू के बारे में आपके क्या विचार हैं, सही है, गलत है, आपके जीवन जीवन पर इसका क्या प्रभाव पड़ता है? जो भी आप इसके बारे में लिखना चाहें खुल करके कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। Thank you very much. I will see you soon in my next lecture. Till that take care of yourself. Bye bye. I will see you soon.